हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे एडिट कर सकते हैं अपनी PDF files को, वो भी बिना किसी सॉफ्टवेयर के, अपने मोबाइल फ़ोन से या फिर आपके कंप्यूटर या फिर लैपटॉप में। तो चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ। आप अपना ब्राउज़र ओपन करिए एंड सर्च करिए edit PDF Sajda. Then first link पे क्लिक कीजिए, then upload PDF file पे क्लिक कीजिए। आप यहाँ से अपनी PDF file को सिलेक्ट करिए, then open पे क्लिक कीजिए। आपका जो PDF है वो एक ऑनलाइन pdf editor में ओपन हो चुका है। आप टेक्स्ट को एडिट या फिर चेंज कर सकते हैं यहाँ से। इसमें कुछ फॉन्ट्स अवेलेबल नहीं हैं, तो आप रिप्लेस ओरिजिनल या फिर कीप यूजिंग ओरिजिनल पे क्लिक कर सकते हैं। आप अपने PDF में अलग से टेक्स्ट भी ऐड कर सकते हैं, then उसका फॉन्ट, साइज एंड कलर भी चेंज कर सकते हैं। आप अपने PDF में अलग से इमेजेस भी ऐड कर सकते हैं। आप अपने PDF में अलग से सिग्नेचर या फिर वाटरमार्क लगा सकते हैं, जिससे कि कोई आपका PDF copy ना करे। अगर आपको कोई टेक्स्ट या फिर इमेजेस रिमूव करनी है अपने PDF से, तो आप उस जगह को वाइट आउट कर सकते हैं, जिससे कि वो इमेज और टेक्स्ट विजिबल नहीं होगा एंड आप उसकी जगह दूसरा कोई इमेज या फिर टेक्स्ट लिख सकते हैं या डाल सकते हैं। सेंटेंस या फिर पैराग्राफ्स को हाईलाइट कर सकते हैं। बस आप हाईलाइट को सिलेक्ट करिए एंड then अपने सेंटेंस या फिर पूरे पैराग्राफ को सिलेक्ट करिए। आप अपने PDF में टॉपिक्स को हाईलाइट करने के लिए शेप्स यूज़ कर सकते हैं, जिसे मैंने किया है। आप अपने PDF में पेजेस इंसर्ट भी कर सकते हैं एंड डिलीट भी कर सकते हैं। जब आप अपने PDF को पूरा एडिट या फिर चेंज कर लें, then आप अप्लाई चेंजेस पे क्लिक करिए। Then आप स्क्रॉल डाउन करके अपने PDF की सारी चेंजेस देख सकते हैं कि आपने अपने PDF में क्या क्या चेंजेस किए हैं। आप PDF को रीनेम भी कर सकते हैं। Then OK पे क्लिक कीजिए, then download पे क्लिक कीजिए। Then आप डाउनलोड फाइल को ओपन करिए। जैसा कि आप देख सकते हैं कि सक्सेसफुली हमारी जो PDF है वो एडिट हो चुकी है। अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो then do like, share and subscribe my channel. And अगर आपको कोई भी डाउट हो तो कमेंट बिलो।